नमस्कार दोस्तों तो चलिए आज के इस क्लास में हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही महत्पों टॉपिक पर यह टॉपिक है आपका लेंगिक आसमानता के बारे में तो बात करेंगे कि आखिर अभी किस अंदर में चर्शा में कारण बढ़न हुआ है फिर बात करेंगे कि ले लेंगिक आसमानता का अर्श्थ सास्त क्या है लेंगिक आसमानता के कारत क्या है और आसमानता को जो आसमानता है इससे समात करने के प्रयास क्या हो सकते हैं उसे भी बात देखेंगे और एक सब्द आप लोग सुनते रहते हैं कि जेंडर वजटिंग क्या है जेंडर वजट वाष्टीविक्ता में, हम उन लोगों में, निवेश कर्क्रले ही होता है, जो बाकी सभी छित्रों में निवेश करते हैं यानि कि सीधैन से मतलब है, आपने सुना हो गये कि अगर एक पुरसण- होता है, यानि कि साक्चर होता है य कि बात की जा रहे कि कमेला हो, पढ़ा देते हैं तो आप समझ सकते हैं कि पूरे परिबार को आपने पढ़ा दिया है मेलेंडा गेट्स का एकथन पितिक छेत में नाकेबल महलाओं के महत को रेखांकित करता है बलकि उनकी प्रासिंगिता का भी निर्धा बीनेधारन करता है क्या आपने कभी आपने आसपास या पर्वोस में बेटी के जनम पर ढोल नगाड़े या फिर सहनाईयां बच्चते देखा है साइब नहीं देखा होगा और देखा भी होगा तो कहीं एकका दुखका वस्तुता हम भारत के लोग 21 भी सदी के भालती होने पर गरब करते हैं बेटा पहुत पैदा होने पर खुसी का जैसन मनाते हैं अगर बेटी का जनम हो जाये तो सांत हो जाते हैं बैस्विक में हमारी कोविद-19 यानि की कोरोना वाइरस के बाद महलाओं की स्तिती में गिराबट किया संका बेक्त की जा रही है इसलिए समस्या से निपटने में साधारण सुधारात्मत नेतियों के ततकाल हर्स्तुछिब की आवस्तकता महसूस की जा रही है बैस्विक आर्थिक मच्च के द्वारां बैस्विक लैंगिक अंत्राल रिपोर्ट 2020 के अंसाथ भारत में 91 बागे 100 लिंगनपाद के साथ 122 बे इस्थान परा यानि की 100 पुरुसों में 91 महिलाओं की बात की जाई 112 इस्थान परा वो लेकनी है कि बार्षिक रूप से जारी होने वाली इस रिपोर्ट में बारत पिछले दो बरसों में 108 इस्थान पर बना हुआ था लेकिन आप समस्के रहे हैं अब 4 इस्थान गिरकर 112 इस्थान पर पहुँच चुका है समाज में लेंगिक आसमानता सोच समझ कर बनाई गई एक खाई है जिससे समानता के इस तरको प्राप्त करने का सफ़र बहुत मुस्किल हो जाता है एक बात आप लोग समझते हैं कि साइकल फिर चाहिए आपकी बाइख हो जिस तरह से इसमें दो तरुकि ऐर हो इन that हो आप सोचएं कि और आप साइकल चला सकें या जोगुए और साधन चला सकें एक ताय पत्थ नहीं चल सकता है लेकिन हो समात्य को नहीं समझते हैं इसी तरह आपने देखा होगा कि पेड़ बचाओ, बन बचाओ, बेटी बचाओ, चलना आए, आप समझेए कि पेड़ों को बचाने की जरूरत है, जिन्होंने हमें जनम दिया है, अगर उसे ही बचाने की बात की जाने लगी, तो साथ हम बहुत पीछे जाच चुके हैं, कहने इस तरह सोची है आप लोग कि अगर लिंगनपात में गिरावट आती है, तो हमारे ही अस्तप्त पर खत्रा मड़रा रहा है, कहने का मतलब सीधा इस पनासा है, लेंगी कासमानता के विभिने चित्रों की बात करें, तो इसमें सामाजी, कार्थिक और राजनितिक चित के पर ना केवल चचा की जाई, बलकि समस्या का समाना, तलासने का भी हम लोग प्रयास करेंगे, सबसे पहले बात करते हैं लेंगिक समानता, आसमानता से तापर क्या होते हैं, लेंगिक आसमानता का तापर है कि लेंगिक आदार पर महलाओं के साथ भेदभाव से, लाओं के खिलाब भेदभाव दुनिया में हर जगे पिछले थे बैस्विक लेंगिक अंतरार रिपोर्ट 2020 कर्म सा बारत 153 देशों में 112 वे इस्थान पर आया है इसमें साफ तोर पर अंदाजा लगाया जा सकता है कि हमारे देश में लेंगिक भेदभाव की जड़ें कितनी म उप्तर जीविता तथा आर्तिक भागिदारी के मामले में भारत सोची मनिमने स्थान पर आप्त करने वाली 5 देशों में सामल है स्वास्ते बंग उप्तर जीविता की छेत में भारत 150 बार इस्थान का पिदर्शन बहुत खराब रहा है जबकि भारत के मौकाबले हमारे और एराक 152 पाकिस्तान आपका 151 समद रहे हम लोग सबसे ग्रीव हुई इस्तिती में खड़े हुए पाकिस्तान से हमारा तुल्ला की जा रही है राजनेतिक ससक्तिकर्ण और भागिदारी में अन्य बिंदुगों की अपिप्चा भारत का पिदर्शन अठारबा इस्थान बहतर रहा लेकिन भारती राजनेति में आज भी महलाओं की सक्रिय भागिदारी बहुत ही कम है आपकोणों के इसर किवल 1430 महलाईं संसब तक पहुँच पाती है विस्तों में 1222 थान है भारत का रेपोर्ट के इसर भारत के इस बहतर पिदर्शन का कारण यह है कि भारती र बरसों में अनेक महला है राजनेतिक सीशत पदों पर रही है जिनमें आपने इंद्रा गांदी मायवत्ती ममता बनर जी को देख लिए जललता को उमाभारती को देख लिए ठीक है यह चल्चित नाम है महलाओं के लिए सेक्षी का उसरों का की उपलप्ता के बारे में भारत दो जार चे में पहली बार पिकासित आंपलों के तुलला में आर्तिक चित में महलाओं के लिए सक्रिये भागयदारी के आंकलों के एंद्र 냈 विभेन देशों में आर्थिक चेत में महिलाओं की स्थिति इस पिकार है भारत में 35.4, पाकिस्तान में 32.2, यमर में 27.3, सेरिया में 24.9, इराग में 22.7, पाकिस्तान से तुल्ना करना अपने आपको नीचे गिराना जैसा है, लेंगी आसमानता का अर्थ साथ महलाओं महलाएं दुनिया की कुलाबादी का करीब-करीब आधा हिस्सा हैं, और इसी कारण से लेंगे विभेत के ब्यापक और दूरगामी असर होते हैं, जिनका समाज के हरस्तम पर असर देखने को मिलता हैं, इसका आर्थिक मोर्ची पर भी बहुत गहरा असर होता है, बिस्वेंग की समोगी बर्स 2018 की एक रिपोर्ट के मताविक परोसों और महलाओं के बेतन में आवा समानता की बज़े से बिस्वेंग को करीब 160 खरब कितना, 160 खरब डॉलर की चती उठानी पड़ी दी, यही एक बड़ी हानी है, जिसकी ब्यापकता का अंदाज लगाना भी मुश्कल है, खास तोर से जब हमें पता चलता है कि अगर पुरुस और महलाओं कामगारों का वितन एक समान कर दिया जाए, तो इस से 20 की संपत्ती में हर व्यक्ति की जिन्दिगी में करीब 23,620 डॉलर की बिद्धी हो जाएगी, लेगंगी आसमानता की कारक क्या क्या हैं, उन्हें देखिए जिए, महलाओं को सामाजिक और परिवारिक रूडियों के कारणी विकास के कम अवसर मिलते हैं, जिससे उनके विक्तित का पूर्ण विकास नहीं हो परता है, सब्रिमाला और तीन तलाग जैसे मुद्दों पर सामाजिक मद्वेद, पित्थ सत्तात्मत, मानसिक्ता को इतिविम्बित करता है, बारत में आज भी बेवारिक इस्तर, बैधानिक इस्तर पर सर्वुच न्याला के, आदेशानिमसा संपत्ती पर महलाओं का समान अधिकार है, परिवारिक संपत्ती पर महलाओं का अधिकार पिचलन में नहीं है इसलिए उनके साथ बिवेदकारी बिभार किया जाता है राजनेति किस्तर पर पंचैती राज विवस्ता कुछ ओड़कर उच्च बैधानिक संस्थाओं में महलाओं के लिए किसी पिकार का आरक्षन की विवस्ता नहीं है वर्स 2017-18 के नभीनतम अधिकारिक आवदिक स्रम बलसर विक्षन के अरसाल भारती अधिल विवस्ता में एक महला सरम सक्ती और काल साइबाजिता दर्ग कम है महलाओं के रोजगार की अंडर रेपोर्टिंग की जाती है अर्थात महलाओं द्वारें परिवार के खेतों उत्यम में परकार करने को तथा घरों की वितक किये गए आप एतने कारियों को सकल घरेल उत्पाद में नहीं जोड़ा जाता है आप देखते हैं कि जो महलाओं क्हेतों में काम करती है फिर चाहे आप घर में देखते हैं उनके Towerspressument नहीं प्रव्टन दी आयाता है एक तरह से वो समास सिवा की तरह काम करती है उसे नहीं आप लोग देखते हैं कि सकल घरेल ज्यानी की GDV में जोड़ा है पुर्सों के अपिक्षा कम्जोर है हलागी लड़कियों के सेट्चिक नामंकन में पिछले दो दसक में बिद्धी हुई है तथा मादमिक सिक्षा तक लेंगिक समानता की इस्तिती प्राप्त हो रही है लेकिन अभी भी उच्च सिक्षा और व्योवसायक सिक्षा की छेत्व म महलाओं का नामंकन पूर्सों की तुला में काफी कम देखने को मिलता है आज समानता की को समाप्त करने के प्रयास कैसे हो सकते हैं उन्हें देखिए समाज की मालसक्ता में दीरे-दीरे परीवतन आ रहा है जिसके बैडाम सरुफ महलाओं से सम्मधित मुद्धों पर गंभी कि महलाओं भी जागने का काम कर रहे हैं आगे हर चित में देखिए बढ़ चड़ कर भाग ले रहे हैं सब्री माला का मुद्धा देख लिजे तीन दलाक का हाजी अली दरगा का राजनितिक पितिभान के चित में भारत लगातर अच्छा पितार प्रयास कर रहा है इसी के प अठतर महलाएं सवाज चुनी गई हैं कितनी अठतर महलाएं संसद में लोकसाबाद चुनावा में चुनी गई थी बारत में मेक्सको कार्योजना 1975 नेरोवी अग्रदर्थी रणीतियां 1985 लेंगिक समानता तन्हां विकास एवं सांती पर सेवतराष्ट महासाबाद सत्त द्वारा 21 सताब्दी के लिए अंगिकित बिजिंग डेकलेरेशन एंड पिलेट्फॉम फोर एक्सन को कायानवीत करने के लिए और कारवाईयां एवं पहले हैं जैसी सम लेंगिस समानता की बैस्विक पहलों की अभी बुष्टी की है बेती बचाओ बेती पढ़ाओ बनके स्टॉप सेंटर यूजना महला हेलप लाइन यूजना महला सक्ती कैंडर जैसी यूजनाओं के मत्यां से महला स्षख्ती कैंड का प्रयाश किया जा रहा है इसे योजनाओं के किरियानबन के परड़ाब सोग, लिंगानपाद और लड़कियों कि सैक्षिक नावंकन में प्रगती देखी जा रही है आतिक चिक्त में आत्मी रुवर्टा ही तू, मुद्रा और अन्रमाहिला के अंदरित योजनाय चलाई जा रही है मुझे लगता है, पता है, अगर सोच बदल जाए, समाज की तो सब कुछ हो सकता है क्योंकि पेड़ों के लिए ये आपका एक आपके अंदर फैंपड़े हैं, ठीक है तो दूसरे फैंपड़े उसी का हैस्सा, आपके फैंपड़ों का एक हैस्सा पेड़ों पटनगा हुआ है यही सोचिए, क्योंकि आप जब ऑक्सीजन लेते हैं, CO2, कारबन डाई, औकसाइड निकालते हैं यह कौन लेता है, बन लेते हैं, यानि कि पेड़ लेते हैं, पेड़ ऑक्सीजन छोड़ते हैं, यह पूरा सरकल रहता है, रहता है एक नहीं गोल, आप सोचिए इस गोलाई में से अगर पेड़ों को हठा दी जा जाए, तो आपके फैंपड़े अखेला क्या उखाडवाए कुछ नहीं, समझ रहे हैं, यहीं आप बेटी बचाओ, बेटी बढ़ाओ लगा सकते हैं, आप सोचिए कि महलाओं के बिना हमारा अस्तित कुछ भी नहीं, लेकिन हम इस बात को समझते नहीं, नहीं समझते हैं, यहीं हाल है, लेंगी आसमानता को दूर करने के लिए, कानू जेंडर वजटिंग कहा जाता है, दरसल जेंडर वजटिंग सब बिगत दो, तीन दस्कों में, बैस्विक पटल पर उबर आए, इसके जड़िये सरक कारी यह उजनाओं के लाब महलाओं तब पहुंचाया जाता है, देख लेते हैं, जेंडर वजटिंग आखे क्या है, ले लेक को जेंडर वजटिंग कहा जाता है, यानि कि सिसू, कल्याण और महला ससकती करण के लिए कितना धन दिया जा रहा है वजटिंग में, उसी की बात करा है, महलाओं के खिलाफ होने बाले विल्दभाव को समात करने के और लेंगिट समानता को बढ़ावा देने के लिए, 2005 में भारत ने उपचारिक रूप से विद्धिय वजट में जेंडर उत्तरदाई वजटिंग को अंगेकार किया था, जे, जी, आर, बी का उदेश्ट, राजकोशिये नीतियों के मात्यम से, लिंग समंदी चिंताओं का समाधान करना है, आंगे की राय क्या हो सकती इसमें? लेंगिक समानता के उद्धिस्ट को हासिल करना जागरूपता कारक्रमों के आयोजनों और कार्यालों में कुछ पोश्टर चिपकाने तक ही सीमत नहीं रहे, या मूलूप से किसी भी समाज के दो सबसे मजबूत संस्थान और परिवार और धर्म की मानताओं को बदलने से सम समझी है कि अगर इंसान की अगर सोच बदल दी जाए तो बहुत कुछ बजला जा सकते हैं, इसके पिद्धी जागरूप करना चाहिए मैं, आखे पूर्शों को जेंडर वजटिंग के मात्यम से महलाओं को पित्यक चलावार्ती बनाने के वज़ाए उन्हें विकास यात्रा की एक मत्पूर्ण कड़ी बनाना होगा हाला कि जेंडर वजटिंग लेंगिक आसमानता को खतम करने में मत्पूर्ण भूमी का निवाद सकता है लेकिन इसके लिए जी आरवी यानि की आपका उत्तरदाई वजटिंग मात्यम से नीतियों को और अधिक प्रभावसाली और व्यापक दिश्टीकों से युक्त बनाना होगा उचित और बेवारिक आवंटर सुनिश्चित करना होगा बास्तविक सुधारों के लिए जेंडर वस्टिंग कुमहलाओं की आर्थिक सुधनता और आत्मने भरता से चुड़ना हो तो यह पूरा कहानी थी आपकी लेंगी समान आसमानता की याद रखी एक जगे हम लोगों इकान में आपन सो देखाता है सो अंकों में से आपका इकान में मिले हुए है वहाँ को ठीक है यानि किस्तिती आपकी इस तरह से ही